हाई फ्रेंट्स मैं हूँ रेखा और रेखा दैंडियन मॉम में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आई होब बिलकुल अच्छे फ्रेंट्स आज हम आपके लेके आए हैं करारी आलू पूरी बनाने में बहुत ही आसान है और सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है सबसे बड़ी बात तो यह है कि पूरी हम कई तरीके की बनाते हैं पर आलू पूरी की तो बात ही कुछ और है तो फ्रेंट्स आईए आलू पूरी बनाना स्टार्ट करते हैं आलू पूरी बनाने के लिए हम नहीं आलू को बोईल करना है, अब हम सबसे पहले आलू को आटे के अंदर घिस देंगे, ये हमने ग्रेटर लिए है, इसकी साहिता से हम आलू को बारी घिस देंगे, आप चाहें तो मैश भी कर सकते हैं, पर मैश करने से क्या होता है कि आलू की जो गुठलियां बन जाती है वो पूड़ी बनाने बीच में आएगी और पूड़ी आसानी से फूलेगी नहीं देखिए दौनों आलू को हमने आटे के अंदर गिस दिया है आईए अब आटे में मसाले डालना स्टार्ट करते हैं हमने यहाँ पे आधा चम्मच के आसपास हरी मिर्च कटकर के रखी है हरी मिर्च डाल देंगे एक चम्मच के आसपास हमने धनिया पत्ती कटकर के रखा है धनिया पत्ती को भी डाल देंगे अब हमने ली है छोटा आधा चम्मच सॉफ पिसीवी सॉफ है इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है पूरी में जब भी कोई मसाला पूरी बनाते हैं तो उसमें सॉफ का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है तो आप सॉफ को पीस करके डालें एक छोटा चमच हमने अजवाइन डाल दी है अजवाइन भी पूडी में बहुत जरूरी है एक छोटा चमच हमने तिल डाल दिये हैं सर्दियों का मौसम है सर्दियों में तो तिल खाना भी चाहिए और आलू पूडी के अंदर तिल का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है लुकिंग में भी बहुत ही अच्छी लगती है देखिए कितने सारे हमने मसाले डाले हैं अब हम डाल देंगे हींग लगबग एक से दो पिंच के असपास हमने हींग डाली है हींग स्ट्रॉंग वाली है इसलिए मैंने कम डाली है एक छोटा चमश डाल देंगे हम लाल मिर्ज पाउडर, थोड़ी सी हम हल्दी डाल देंगे, अगर आप पूरी का कलर चेंज करना चाते हैं तो हल्दी डालें, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, मसाला पूरी है ऐसलिए नमक थोड़ा सा जादा ही अच्छा लगत आलू पूरी को क्रिस्पी और कुरकुरी बनाने के लिए हमने यहां पे लिए सूजी, दो चमश सूजी डाल देंगे, आये अलू को मसालों को आटे में बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, इस तरह से मसल मसल के आलू को आप मिक्स करेंगे आटे के अंदर, तो जड़ा स्पाइसी फसंद करते हैं तो थोड़ी ची लाल मिर्च और एड़ कर सकते हैं, पर मसाले एकदम पर्फेक्ट हैं, ज्यादा नहीं डालना है, अब हमने लिया है पानी, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे को अच्छी तरह से लगा लेंगे, आलू पूरी की बहुत ही मज़ेदार है, आप एक बार जरूर ट्राई करके देखिएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर से सब्सक्राइब करें, साथी बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्दी से ज चुके हैं, आटे को चेक कर लेते हैं, देखिए बहुत बढ़ियासा आटा तयार हुआ है, हलका सा तेल लगा लेंगे, आटे पे हमने हलका सा तेल लगा लिया है, और इसको अच्छी तरह से ऊच्नु Mexican मत लेंगे, ताकि पूडी अंदम करारी और सोफ्ट बनके तयार हो, लेंगे और इसकी लोई बनाना स्टार्ट करेंगे आपको जिस साइज की पूड़ी बनानी है बड़ी यह छोटी आप उस हिसाब से आटा ले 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 और इसको गोल कर ले ओई लगाने से क्या होगा कि यह हाथ पे चिपकेगा नहीं इसी तरह से सारे आठे को गोल कर लेंगे सभी आठे के हमने पीस तयार कर लिए हैं यानि कि हमने आठे की लोई बना के तयार कर लिए हैं और लगबग 14-15 पीस बन के तयार हुए हैं आईए अब हम पूरी बेलना स्टार्ट करते हैं किचन की स्लैप पे चकले पे या चौपर बोर्ड पे जिस पे आपको ठीक लगे आप पूरी को आइस्ता आइस्ता बेल लें देखिए कितने बढ़िया से हमने पूरी बना ली है इसी तरह से सारी पूरी बेल के तयार कर लेंगे आलू की पूरी की सबसे बड़ी खासियत यह है कि आप इसको गरम तो खाई सकते हैं गरम तो बहुत ही टेस्टी लगती है पर ठंडी होने पे और भी ज्यादा टेस्टी लगती है आप इसको टिफिन बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं और सफर में भी ले जा सकते हैं इसी तरह स चेक कर लेते हैं, देखिए, ओईल गरम हो चुका है, आहिस्ता से पूरी को ओईल में छोड़ देंगे, आहिस्ता से चेंज भी कर देंगे, देखिए, हमने साइड चेंज कर दी है, पूरी कितनी बढ़िया लग रही है, आलू की पूरी होकर के भी पूरी बहुत अच्छे से फूली है, पूरी को साइड चेंज करकर के हम आसानी से तल लेंगे, देखिए, बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी पूरी बनके तैयार हुई है, कितनी सुन्दर लग रही है, आपको पास से दिखाते हैं, इसी तरह सारी पूरी तल लेंगे, देखिए, कितनी मज़ेदार रेसिपी है, कितनी आसानी से पूरी बनके तैयार हो गई है, सबी पूरी ओं को हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे, और गर्मा गरम सर्फ कर देंगे, आलू की क्रिस्पी करारी पूरी बनके बिल्कुल रेडी है, हमने सर्फ भी कर दी है, लुकिंग में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया लग रही है, तो फ्रिंट्स आलू की पूरी बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें, हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें, थैंक यू, थैंक यू, सो मच, हवा नाइस दे,